इस वीडियो में हम दिखाने जा रहा है कैसे पांच रुपे के अंदर एक मिनी इंडिकेटर बना सकते हो बहुत ही इजी लिए ये 220 वोल्ट AC को इंडिकेट करेगा अब देख सकते हो ये बहुत ही अच्छे से वार्क कर रहा है तो बिना किसी टामेश्ट के चलते है असले वीडियो में एक छोटे से इंट्रो के बाद पहले हमें एक छोटे से प्लाग चाहिए जो आपको दिवाली का टुनिलाइट के साथ मिल जाएगा इजी लिए और एक चाहिए 3MM LED जिसको आपको लोकल मार्केट में बहुत इजी ली मिल जाएगा एक रूपे के हिसाब से और एक चाहिए 180 के ओम्स का रिजिस्टेंस जिसको आपको लोकल मार्केट में एक रूपे के हिसाब से इजी ली मिल जाएगा और एक चाहिए डायोड जिसको आपको लोकल मार्केट में दो रुपे में हिसाब से इजीली मिल जाएगा पहले प्लाग के उपर एक छोटे से मार्क करना पड़ेगा जिसके उपर कुछ ऐसे होल करने पड़ेगा पहले हमको LED को मोड़के उस होल के अंदर में घुसा देना होगा बिल्कुल ऐसे उसके बाद LED के दोनों टर्मिनल को मोड़ देना होगा मैंने जैसे मोड़ दिये उसके बाद LED का नेगेडिव टर्मिनल के साथ डायोड को कुछ ऐसे तरीके से जोड़ना होगा हमें LED का नेगेडिव टार्मिनल को डायोड का नेगेडिव टार्मिनल के साथ मोड देना है उसके बाद LED का नेगेडिव टार्मिनल के साथ रेजिस्टेंस को फिट कर देना है पहले रेजिस्टेंस का एक टार्मिनल को कट के थोड़ा छोटा करना है उसके बाद LED के साथ मोड़ना है अब इक्ट्रा वायर को कटर के द्वारा कट करना है हमारा प्रोजेक्ट बनके तैयार अब उसके उपर के कैप को लगाना है उसके बाद सेप्टी के लिए ब्लेक टेप को कैप के उपर मोड़के हीड़ देना है बिल्कुल ऐसे हमारे इंडिकेटर बिल्कुल बनके तैयार अब चलो टेस्ट करते है आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छे तरफ से वाग कर रहा है अगर ये वीडियो अच्छे लगी तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो प्लीज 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 सब्सक्राइब कर देना धन्यवाद